महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने राज्य भर में जनसंवाद यात्रा निकालने का फैसला किया है। इसके अनुसार चंद्रपुर शहर जिला कांग्रेस कमेटी और चंद्रपुर कांग्रेस की ओर से चंद्रपुर शहर के सभी वार्डों में जनसंवाद यात्रा की योजना बनाई गई है। यात्रा रविवार 3 सितंबर को सुबह 6 बजे माता महाकाली मंदिर देवस्थान से माता महाकाली की पूजा कर शुरू की गई। कांग्रेस पार्टी के बड़े नेताओं के साथ सैकड़ों कार्यकर्ता इस जनसंवाद यात्रा में शामिल हुए। यह यात्रा 12 सितंबर को समाप्त होगी। इस यात्रा के माध्यम से विभिन्न स्तरों पर केंद्र सरकार की विफलता को लोगों के सामने लाया जाएगा। विधानसभा में विपक्षी नेता विजय वडेट्टीवार, कांग्रेस ग्रामीण जिला अध्यक्ष विधायक सुभाष भाऊ धोटे, विधायक प्रतिभा धानोरकर, विधायक अभिजीत वंजारी, विधायक सुधाकर अडबाले, वरिष्ठ कांग्रेस नेता विनायक बांगड़े, विनोद दत्तात्रेय, के के सिंह, चंद्रपुर शहर जिला कांग्रेस कमेटी के जिला अध्यक्ष रितेश तिवारी आदि जिले के कांग्रेस नेता इस जनसंवाद यात्रा में शामिल हुए। देश की जनता से झूठे वादे कर सत्ता में आई मोदी सरकार संविधान के अनुरूप शासन करने के बजाय जनता की इच्छा के अनुरूप शासन करने लगी है। पिछले नौ सालों में देश की हर क्षेत्र में हालत खराब हुई है। महंगाई चरम सीमा पर पहुंच गई है। बार बार धार्मिक विद्वेष पैदा करने की कोशिश की जा रही है। सांप्रदायिक दंगे हो रहे हैं। जब महिलाओं को कपड़े उतारे जा रहे हैं तो प्रधानमंत्री चुप है। राज्य में बेईमानी और पचास पेटी से बनी राज्य सरकार को जनता से कोई लेना देना नहीं। इससे किसानों, मजदूरों, युवाओं, महिलाओं को अनेक समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। किसानों के साथ मजाक किया जा रहा है। भर्ती के नाम पर बेरोजगार युवाओं को लूटा जा रहा है। किसानों को 12 घंटे बिजली देने का वादा करने वाली सरकार के कार्यकाल में उन्हें 8 घंटे भी बिजली नहीं मिल रही। बिजली दरों बढ़ाकर लोगों को लूटा जा रहा है। सरकारी संस्थान बेचे जा रहे हैं। ओबीसी जनगणना की उपेक्षा की गई है। चंद्रपुर के बाबूपेट फ्लाईओवर का काम पूरा नहीं हो पा रहा है। अमृत योजना पाँच साल बाद भी अधूरी है। जिले में कोई नया उद्योग शुरू नहीं हुआ है। इसी के साथ और अन्य मुद्दे जनता के सामने रखे जाएंगे। चंद्रपुर से INBCN NEWS के लिए सुनील तायडे की रिपोर्ट।